Hello everyone, welcome to physics wallah. प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है pw के इस ऑनलाइन मंच पर। प्यारे बच्चों, आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं हरिश्चंद्र द्वारा लिखी गई शानदार कविता जिसका नाम है प्रेम माधुरी। अब इसे प्रेम माधुरी क्यों कहा जाता है, तो ये सारी चीज़ों को आज हम पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले, समझने वाले हैं। चलिए बच्चों, चैप्टर की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे लेखक के जीवन परिचय को। ये जो जीवन परिचय है, देखो हर लेखक का जीवन परिचय जो है वो महत्वपूर्ण होता है, पर भारतेन्दु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय जो है वो महत्वपूर्ण में से भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि लेखक परिचय की दृष्टि से यदि बात करें, जो आपको जीवन परिचय आता है वहां से हो सकता है कि इस वर्ष जो है आपको इनका जीवन परिचय देखने को मिल जाए, ठीक है, प्रश्न के रूप में। और फिर बाद में हम जानेंगे प्रेम माधुरी के अंतर्गत आने वाले विभिन्न छंदों का अर्थ। चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं भारतेन्दु जी के व्यक्तिगत जीवन की। तो इनका जन्म हुआ था 1850 में वाराणसी में, और पिताजी का नाम था गोपाल चंद्र, ठीक है। ब्रज भाषा और खड़ी बोली के प्रकांड विद्वान थे भारतेन्दु जी को भारतेन्दु जी का प्रवर्तक और हिंदी, खड़ी हिंदी का पिता भी या जनक भी माना जाता है, ठीक है बच्चा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं शुरुआती दौर की, यानी कि शुरुआती जीवन कैसा रहा। तो बेटा इनका जो जन्म हुआ था वो काशी के एक संपन्न वैश्य परिवार में 1850 के आसपास हुआ था, ठीक है। और ये कहें कि 1850 को हुआ था तो कोई बहुत ये नहीं होगा, क्योंकि ये फैक्ट है कि 1850 को ही हुआ था। बेटा देखो, इनके जो पिताजी थे गोपाल चंद्र गिरधर, ठीक है, तो बेटा ये जो थे वो गिरधर दास के नाम से, छद्म नाम से, उपनाम से रचनाएं, काव्य रचना किया करते थे, ठीक है। होता यह है कि काव्य की जो परंपरा जो है वो उन्हें विरासत में ही मिली है। देखो जैसा माहौल होता है बच्चा वैसा हो जाता है। तो उनके पिताजी कवि थे, इसीलिए कव, कविता का जो थोड़ा बहुत प्रभाव है वो इन पर भी आया। और सात साल की उम्र में उन्होंने एक दोहा लिखा, ठीक है। अब देखो छोटा सा बच्चा जो है वो दोहा लिखने लगा था, ठीक है। तो यहाँ से दिख जाता है, वो कहते हैं ना कि पूत के पांव पालने में दिखते हैं, तो वही बात जो है वो भारतेन्दु जी के साथ होती है। और उनकी जो काव्य प्रतिभा है वो छोटी सी सात साल की उम्र में ही प्रकाशित होना शुरू हो जाती है। अब देखो आगे क्या होता है। आगे ये होता है भाई कि भाई इनके जब उस दोहे को इनके पिताजी सुनते हैं तो उनको महान कवि बनने का आशीर्वाद देते हैं। और दस वर्ष की आयु में ही भारतेन्दु जी के जो जो माता पिता थे वो उनका देहांत हो जाता है, ठीक है, यानी कि माता पिता के सुख से वंचित हो जाते हैं। आरंभिक शिक्षा में क्या होता है इनका कि घर पर ही होती है, ठीक है, और जहाँ पर इन्होंने हिंदू, हिंदी, उर्दू, बंगला और अंग्रेजी का अध्ययन किया था। इसके पश्चात ये होता है कि भाई ये क्वींस कॉलेज, वाराणसी में क्वींस कॉलेज है, ठीक है, वहाँ पर काव्य रचना में रुचि होने के कारण इनका मन अध्ययन में लग नहीं रहा था, पर वो पढ़ने के लिए क्वींस कॉलेज में चले जाते हैं। और इनकी जो शादी वो तेरह साल की उम्र में ही हो जाती है, ठीक है। तो बेटा ये तो था इनका जीवन परिचय। अब बात करते हैं इनके रचना के क्रम की, तो देखो बेटा साहित्य के अंदर या साहित्य सेवा के अंदर यदि इनकी बात की जाए तो बहुत सारा काम इन्होंने किया, इसीलिए इन्हें हिंदी का पितामह या जनक भी कहा जाता है, खड़ी हिंदी का जनक जो है इन्हें कहा जाता है, ठीक है। और यदि काव्य कृतियों की बात करें तो देखो बेटा कोई भी दो काव्य कृतियां आपको लिखना है तो इसमें से आप लिख सकते हैं भक्त सर्वस्व, प्रेम मल्लिका, प्रेम माधुरी, नए जमाने की मुखरी, ठीक है, सुमांजलि, प्रेम तरंग, उत्तरार्ध, भक्तमाल, प्रेम प्रलाप, गीत गोविंदम, होली, मधु मुकुल और राग संग्रह। तो ये कुछ विशेष जो है वो काव्य कृतियां हैं। नाटक भी इस तरीके से हैं, क्योंकि देखो कई सारी विधाओं का जो शुरुआत है हिंदी के अंदर, कई विधाओं की जो शुरुआत है वो भारतेंदु ने की है, ठीक है। तो यहाँ पर ना बहुत सारा इनका जो है वो काव्य स्रोत आपको देखने को मिलेगा, काव्य रचनाएं मिलेंगी, पर समय का अभाव और लिखने की स्पीड को देखकर ही हमें लिखना है, तो कम चीज़ें बताना है, परफेक्ट चीज़ें बताना है, ठीक है, ताकि आपका समय भी बचे, नंबर भी अच्छे मिले, ठीक है। तो नाटक की यदि बात करें तो वैदिक हिंसा, हिंसा न भवती, सत्य हरिश्चंद्र, श्री चंद्रावली, भारत दुर्दशा, नीलदेव नीलदेवी, अंधेर नगरी, विशस्य विष औषधम, प्रेमा प्रेम जोगनी और सती प्रलाप आदि इनकी प्रमुख रचनाएं थी, ठीक है बेटा। और भी कई रचनाएं थी जैसे उपन्यास, कहानी, एकांकी वगैरह भी इन्होंने रची बसी हैं। अब बात करते हैं बेटा इनके साहित्य भाषा शैली की या साहित्यिक शैली की। तो देखो बेटा ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है प्रश्न, आपसे बोला जा सकता है कि भाई भारतेन्दु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय दीजिए, उन भाषा एवं शैली के विषय में तथ्य बताइए। तो यहाँ पर आप ऐसे लिख सकते हैं कि भारतेंदु जी का भारतेंदु जी का खड़ी बोली एवं ब्रजभाषा दोनों पर ही समान अधिकार था। उन्होंने अपने काव्य के सृजन हेतु ब्रजभाषा को ही अपनाया, साथ ही प्रचलित शब्दों, मुहावरों एवं कहावतों का यथास्थान प्रयोग किया है। इन्होंने मुख्य रूप से मुक्तक शैली का प्रयोग किया है। तो शैली कैसी है इनकी? मुक्तक शैली है, ठीक है। फिर देखिए इनके द्वारा मुक्तक शैली प्रवाहपूर्ण, सरल एवं भावपूर्ण है। तो बेटा ये था इनका लेखक परिचय, यानी कि भाषा और शैली किस तरीके से इन्होंने ईजाद की। अब बात करते हैं बेटा मुख्य अर्थ पर, यानी कि कविता पर। तो पहली जो कविता है, पहला जो पद है बेटा, वो वसंत ऋतु का आगमन को संबोधित करता है कि भाई वसंत आ गया है। तो यहाँ पर जैसे ही वसंत की चर्चा होती है, प्रेम बेला की चर्चा हो जाती है, ठीक है, क्योंकि वसंत जो है वो प्रेमागमन की ऋतु भी मानी जाती है कि भाई प्रेम की जो शुरुआत है वो इसी मौसम में होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना इन तमाम बातों को हम पढ़ने वाले हैं। आइए शुरुआत करते हैं। कूके कूके लगी कोयल कदम पे बैठी फेरी, तो इसको समझो। कूके मतलब होता है कूकना, लगी मतलब कौन, कोयल, ठीक है, कोयली मतलब को, कोयल, ठीक है, कदम मतलब होता है कदम का पेड़, पे मतलब पर, बैठी मतलब बैठकर, और फेरी, ठीक है, फिर से फेरी मतलब फिर से होता है, ठीक है। अब देखो क्या है आगे। धोए धोए पात हिली हिली सरसों लगे, बोले लगे दादोरे मयूर लगे नाच न फेरी, देखे के संजोगिनी जने ही हर से लगे। अब यहाँ पर इन चार लाइनों का अर्थ समझो। तो यहाँ पर बात ये कही जा रही है कि भाई जो कोयल है वो कदम की डार पर बैठकर कूकने लगी है, ठीक है, और पानी गिरने के कारण धोए धोए पाते हिली, मतलब धुले धुले जो पत्ते हैं, पानी गिरता है तो क्या होता है कि पत्ते जो है ना वो उन पर पानी गिरता है तो थोड़े से चमक उठते हैं, उसी बात को कहा जा रहा है, ठीक है।
क्या कहा जा रहा है, धोए धोए पात हिली सर से लगे, कि भाई सरसों भी हिलने लगी है, ठीक है। बोले लगे दादूर मयूर लगे नाच फिरी, कि भाई दादूर मतलब मेंढक जो होता है ना, मेंढक, मेंढक, ठीक है, जिसको टर्र बोलते हैं लोकल में, मतलब गांव की भाषा में कहते हैं ना टर्र, ठीक है। तो मेंढक भी जो वो बोलने लगे और मयूर जो यानी कि मोर जो है वो नाचने लगी। फिर देखो आगे क्या है, देखी के संजोगिनी जन ही हर से लगे, कि भाई देख के संजोगिनी जन ही हर से लगे, भाई ऐसे मौसम को देखकर संजोगिनी जन मतलब जो जोड़ा होता है ना, जो कपल्स होते हैं, जो प-, जो प्रेमी और प्रेमिका होते हैं, वो, वो एक दूसरे को ना याद करने लगे, ठीक है, दूसरे को याद कर रहे हैं, ठीक है। फिर देखो हरी भाई भूमि सिरी पवन चलन लगी, कि भाई भूमि जो है ना वो हरा हरी हो गई, मतलब जो सारा आवरण है वो हरितमय हो गया है। फिर और पवन चलन लगे, मतलब सीधी पवन मतलब ठंडी पवन जो है वो चलने लगे। लखी हरिचंद्र फेरी प्राण तरसने लगे, कि भाई ऐसा मौसम देख के ना जिनके प्रेमी जो हैं वो एक दूसरे को याद करने लगे, ठीक है, ऐसे प्रेम को तरसने लगे कि भाई मेरा प्रेमी कहाँ है, मेरा प्रेमी कहाँ है, ये वाली बात है, ठीक है। फिर देखो फेरी झूमी झूमी बरसा की ऋतु आई फेरी, कि भाई झूम झूम कर वर्षा की ऋतु भी आ गई है। बादल ने गोरे झुकी झुकी बरसने लगे, कि भाई बादल भी जो है वो कैसे हो गए, झुक झुक कर बरसने लगे। निगोरे मतलब निकम्मे, जो होता है ना एक टाइप का दुष्ट व्यक्ति होता है कि कोई काम करता नहीं है, बस परेशान करता रहता है, तो उसी तरीके से बादल भी बरसने लगे हैं, ठीक है, ये बात कही जा रही है। अब यहाँ पर ना बेटा जब भी इसका संदर्भ वगैरह लिखो, प्रसंग वगैरह लिखो, व्याख्या वगैरह लिखो, ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर एक चीज समझ लो कि जब भी प्रसंग लिखो तो क्या लिखोगे, प्रस्तुत पद या कविता हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक के पद्य खंड से ली गई। किस खंड से ली गई है? पद्य खंड से ली गई है। और किस शीर्षक से ली गई है? तो प्रेम माधुरी नामक शीर्षक से ली गई है, जिसके कवि, जिसके रचयिता भारतेन्दु हरिश्चंद्र जी हैं। इस तरीके से आपको संदर्भ लिखना है और संदर्भ जो है वो पूरा का पूरा इस पाठ में सेम रहेगा, क्योंकि संदर्भ नहीं बदलता, प्रसंग बदलता रहेगा। जैसे इसका जो प्रसंग बनेगा वो इस तरीके से बनेगा कि प्रस्तुत पद के अंदर वसंत की वेला का वर्णन किया गया, वसंत आगमन का वर्णन किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर ना ये चीज लिखने के बाद अर्थ आपने समझ ही लिया है, एक चीज और जहन में आ जाती है, वो क्या है कि भाई काव्य सौंदर्य लिखना है। तो काव्य सौंदर्य के अंदर, ठीक है, जब भी आप काव्य सौंदर्य लिखें तो बेटा क्या लिखोगे, सबसे पहले शैली लिखो, पहले लिखोगे भाषा, ठीक है। तो भाषा कैसी है भैया, भाषा दुनिया को पता है कि ये ब्रज भाषा है, ठीक है। ब्रज भाषा लिखने के बाद दूसरी चीज़ आप क्या लिखने वाले हो, जब आपने ब्रज भाषा लिख दी तो फिर आपको बताना है क्या शैली, शैली कैसी है हमारी, मुक्तक शैली है। कैसी शैली है, मुक्तक शैली है, ठीक है, मुक्तक, ठीक। मुक्तक शैली के बाद क्या बताना है, ठीक है, शब्द शक्ति बताना है। शब्द शक्ति तो यहाँ पर अभिधा है, ठीक है, शब्द शक्ति क्या है, अभिधा, अभिधा, अभिधा भी है और लक्षणा भी है, ठीक है, लक्षणा भी है।
ठीक है, और अलंकार पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। पहले छंद समझ लो, छंद, छंद आपसे पूछा जाए तो मनहरण यानी कि मात्रिक छंद है, ठीक है, मनहरण, ठीक है, मनहरण छंद, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज याद रखना बेटा कि छंद ना आपके सिलेबस में केवल लिमिटेड छंद है, ठीक है, चौपाई है और सोरठा शायद ये छंद है, ठीक है, पर जो आपको आने आ रहे हैं सिलेबस के अंदर वो विशाल तरीके के छंद हैं। तो अगर कभी मौका मिले, टाइम हो तो छंद वगैरह देखते रहा करो, छंद लिखने की कोशिश किया करो, क्योंकि छंद जब आप लिखने का कोशिश करेंगे ना तब छंद आपको धीरे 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 करके उसका जो वो होता है पार्ट होता है, किस तरीके से छंद लिखा जाता है, क्या होता है, वो तमाम तरीके की चीज़ें आपको धीरे धीरे समझ में आने लगेगी, ठीक है बच्चा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दूसरे दोहे की, यानी कि दूसरी कविता की। तो देखो दूसरी कविता में क्या कहते हैं, जिय पे जो हुई अधिकार तो विचार कीजिए, लोक लाज भलो बुरो भले निधारिये, नैन शोन कर पग सब पर बस बस भये, उते चली जात इन्हें कैसे कैसे मारिए, हरिचंद भये सब भांति सो पराई, हमें ज्ञान कही कहो कैसे के निबराइए, मन में रहो जो ताही दीजिए बिसारे, मन आप बस जाम ताही कैसे विसराइए, ठीक है। तो अब इसका मतलब समझो क्या कह रहे हैं यहाँ पर ना, संदर्भ तो सम रहेगा, जैसा हमने पहले पढ़ा था वैसा ही संदर्भ रहेगा, पर प्रसंग के अंदर एक चीज है बेटा, प्रसंग के अंदर क्या चीज है इस चीज को समझो कि प्रसंग में यहाँ पर आप लिखेंगे कि उद्धव, उद्धव और गोपियों के बीच संवाद हो रहा है। क्या हो रहा है? गोपियों के बीच, गोपियों के बीच संवाद हो रहा है, ठीक है। और इस संवाद में गोपियां जो है वो तर्क दे रही हैं उद्धव को कि हम ज्ञान मार्ग की उपासना क्यों नहीं कर सकते, हम क्यों जो है वो तुम्हारा उद्देश्य या तुम्हारा उपदेश जो है वो क्यों नहीं सुन सकते, ठीक है। तो फिर आगे क्या कहती है, देखो ये प्रसंग लिखने के बाद अब आ जाओ व्याख्या पर, क्या व्याख्या ये समझो। जिये पे जो हुई अधिकार तो विचार कीजिए, लोक लाज भलो बोलो भले निर्धारिय। भाई गोपिका ये कह रही हैं कि हमारा मन जो है वो हमारे बस में ही नहीं है, तो अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। इस बात पर विचार तो करो कि मेरा मन जो है वो मेरे बस में ही नहीं है, मेरा जो हृदय है वो मेरी सुन ही नहीं रहा है, ठीक है। फिर क्या कह रहे हैं, लोक लाज भलो बुरो भले निर्धारिय, कि भाई अच्छा बुरा लोक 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 की मर्यादा क्या है क्या है, अब इन सब चीज़ों का निर्धारण आप ही कीजिए, हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो ये सब चीज़ें ना जब होती हैं, अच्छा बुरा ये तब होता है जब आपके अंदर बुद्धि हो, जब आपका मन जो है वो आपके अंदर हो। पर जब आपका मन जो है आपकी नहीं सुनेगा तो आप ये निर्धारित ही नहीं कर पाएंगे कि जो हम कर रहे हैं, जो हमें करना चाहिए, क्या वो सही है, ठीक है। तो ये बात है। फिर क्या है, नैन श्रोण कर पग सब बर बस भये, नैन श्रोण कर पग सब पर बस भये, उते चली जात इन्हें कैसे कैसा मारी, ठीक है। नैन मतलब होता है क्या, आंख। श्रवण मतलब होता है सुनना, सुनना मतलब किससे सुनोगे, कान से, ठीक है। श्रवण मतलब होता है कान भी होता है, ठीक है। कर मतलब हाथ, पग मतलब पैर। तो ये कह रहे हैं कि मेरी आंखें, हाथ, पांव, इंद्रियां जो हैं वो सब परबस हो गए हैं। परबस मतलब अब यहाँ पर परबस का अर्थ बेटा कृष्ण से है, किससे है, कृष्ण से, ठीक है, कि मेरे जो इंद्रियां हैं वो सब कृष्ण के बस हो गई हैं। फिर देखो क्या है, उतर चली जाते इन्हें कैसे कैसे संभालिए, कि सारी जो इंद्रियां हैं वो कृष्ण की तरफ जा रही हैं, तो कैसे हम इनको संभालें, ये तो बताओ उद्धव कि जब मेरे शरीर की इंद्रियां ही मेरी नहीं है तो तुम्हारी बात कैसे सुने, और तुम्हारी बात सुन भी लें तो उसका पालन हम कैसे करें, क्योंकि इंद्रियां ही तो शरीर के अंदर क्रिया और चेष्टाओं का पालन करती हैं, जब क्रिया और चेष्टा है ही नहीं तो कैसे हम चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। फिर देखो उतनी चली जाते कैसे कैसे संभारी है, हरिचंद भाई सब भांति सो पराई, इन्हें ज्ञान का ही कैसो कहो कैसे कहने बारी है, कि भाई हम हर तरीके से हर प्रकार से पराये हो चुके हैं। अब जब शरीर ही पराया हो चुका है, हम ही पराये हो गए हैं हर प्रकार से, हमारी इंद्रियां ही पराई हो गई हैं, तो हम इन्हें कैसे संभाल सकते हैं, ये बात जो है वो गोपिकाएं कहती हैं उद्धव से। फिर देखो आगे क्या है, मन में रहो जो ताही दीजिए बिसारी, मन आपनो बसे जा में ताही कैसे बिसारी है, ठीक है, कि भाई जो मन में वास करता है उसको तो हम भूल सकते हैं, लेकिन जब मेरा मन ही किसी दूसरे के पास चला गया है या मेरा मन ही किसी दूसरे में वास करने लगा है, उसे हम कैसे भगाएं, यानी कि उसे हम जो है ना कैसे दूर हो सकते हैं, उसे हम कैसे भुला सकते हैं, ठीक है। तो ये बात जो है इस छंद में कही जा रही है। चलिए बच्चा आगे बढ़ते हैं। तो देखो काव्य सौंदर्य के जो तत्व है ना वो सेम रहेंगे, ठीक है, वही ब्रज भाषा रहेगी, वही जो है रस के अंदर यदि बात करें तो वियोग श्रृंगार यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, और भी जो चीज़ें हैं, भाषा जो है वो ब्रज है, ठीक है। तो ये तमाम तरीके की बातें जो, हाँ देखो एक चैप्टर में ना एक ही तरीके की भाषा का प्रयोग या रस का प्रयोग कॉमनली देखने को मिलता है, ठीक है, बहुत रेयर है कि कभी कहीं आगे पीछे हो जाए, बाकी तो सारी चीज़ें एक जैसी रहती हैं, ठीक है। फिर देखिए आगे क्या है, यह संग में लागी डोरे सदा बिनु देखे न धीरज आनती है, क्षण हूँ जो वियोग परे हरिचंद जो चाल प्रलय सु ठानती है, बरनी बारुनी में थिर ना झपे उझपे पल में मैं न समाई वो जानती है, प्रिय प्यारे ते निहारे निहारे बिना आखानी दुखियां नहीं मानती है। तो बेटा यहाँ पर गोपिकाएं जो हैं वो उद्धव से ये कहती हैं कि भाई हम हमेशा जो है आंखों को लेकर ये चाहती हैं कि हमारी आंखें जो हैं वो कृष्ण को देखें, ठीक है, और यदि कृष्ण ना देखें, यानी कि कृष्ण जो है वो यदि हमें ना दिखाई दें तो हमारी आंखें जो हैं वो पल में प्रलय ठानती हैं। अब आंखों का पल में प्रलय ठानने से अर्थ यहाँ ये हो निकलता है कि भाई यदि कृष्ण की छवि ना दिखाई दे तो हमें रोना आ जाता है। क्या हो जाता है कि हम रोने लगते हैं, ये बात कह रही हैं। फिर आगे क्या कहते हैं, बारूनी मतलब होता है बेटा पलकें, ये बढ़िया शब्द है ब्रज का, ठीक है, पलकें, पलकें, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा, ये बहुत प्यारा शब्द है, पलकें, ठीक है। मैं थिर ना झपे उझपे, झपे मतलब होता है झपकना बंद होना, उझपे मतलब खुलना, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह रही है कि हमारी पलकें जो हैं वो कभी बंद ही नहीं होती हैं, और कभी एक बंद होती भी तो एक क्षण को बंद होगी और फिर खुल जाएंगी, ठीक है। झपे पल में ना समाई वो जानती, कि भाई आंखें बंद होना तो जानती ही नहीं है, ठीक है। पिए प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियां दुखी नहीं मानती हैं, ठीक है। कि भाई आगे गोपिकाएं ये कहती हैं कि मेरी जो आंखें हैं जब तक कृष्ण का दीदार नहीं कर लेती, जब तक हम कृष्ण को देख नहीं लेते, तब तक जो है ना वो आंखें जो है ना वो दुखित ही रहेंगी, कि बिना कृष्ण का दीदार किए आंखों में कष्ट है, था और रहेगा, मतलब आंखें दुखती हैं, आंखों के अंदर वेदना हमेशा रहेगी। ये बात जो है उस पद में कही जा रही है। चलिए बच्चा आगे बढ़ते हैं अगले पद की ओर। अगले पद में कहा जा रहा है, पहले बहु भांति भरोसे दियो, अब ही हम लाई मिलावती है, हरिचंद भरोसे रही उनके, सखी जो हमारी कहावती है, अब बे जुदा है रही हम सो, उल्टे मिली कै समझावती है, पहले तो लगाई के आगे अरी, जल को अब आपो निधावती है। यहाँ अर्थ समझो। फिर गोपिकाएं क्या कह रही हैं कि पहले बहु भांति भरोसे दियो, पहले जो मेरी सहेलियां थी उन्होंने मुझे बहुत तरी तरीके से भरोस भरोसा दिया था कि अरे हम है ना भैया, हम है ना। होता है ना हर आदमी का एक ऐसा दोस्त होता है जो ये कहता है कि तुम डरो मत, तुम काम करो, बस हम आगे हैं ना, मैं संभाल लूंगा। और जैसे ही तुमने कोई कांड किया दोस्त गायब, ठीक है। तो वही बात है यहीं पर, वही उसी बात का उदाहरण देते हुए गोपिकाएं कह रही हैं कि पहले तो बहु भांति भरोसे दियो, ठीक है, कि बहुत बात से तुमने भरोसा दिया, बहुत बातें कही कि मैं हूँ मैं हूँ। अब क्या कह रहे हैं, अब ही हम लाए मिलावती हैं, कि भाई हम मिला देंगे तुम्हें, कृष्ण से हम बिल्कुल लाके मिलावती देंगे, ठीक है। हरिचंद भरोसे रही उनके, सखियां सो हमरी कहावती हैं, कि भाई हरि हम जो है ना उनके भरोसे रहे जो हमारी सहेलियां हैं, कि हमारी सहेलियां जो हैं वो हमें कृष्ण से मिला देंगी। फिर देखो आगे क्या है, अब वे ही जुदा रही सो हमसे, कि भाई अब वो ही जो है ना वो हमसे दूर हो गई हैं, ठीक है। उल्टी मिली के समझावती है, कि भाई उल्टा वो मिलके हमें समझा रही हैं कि भाई जो हम कर रहे हैं अब उस चीज़ को छोड़ो, कि आप कृष्ण को छोड़ दो। फिर देखो क्या यहाँ पर उल्टी मिलती है समझावती है का अर्थ जो है ना वो उद्धव से निकल रहा है, ठीक है। फिर देखो, पहले तो लगाई के आगे अरी, जल को अब आपो धावती हैं, कि भाई पहले तो खुद आग लगा दी, यानी कि पहले हमसे कहा कि हम कृष्ण से मिला देंगे, अब फिर अब फिर क्या कह रही हैं कि भाई अब ये नहीं हो पाएगा, यानी कि पहले तो खुद आग लगाई और फिर पानी मिला दिया। अब यहाँ पर अर्थ समझो, वास्तविक अर्थ क्या निकल रहा है। तो यहाँ पर उद्धव के विषय में बात कही जा रही है। उद्धव ये कहते हैं कि ज्ञान मार्ग से कृष्ण को पालो, हम कृष्ण को मिलवा देंगे पर ज्ञान मार्ग से पालो। और गोपिकाएं ये कह रही हैं कि ज्ञान मार्ग की तो भाई कोई ज़रूरत ही नहीं, हम प्रेम मार्ग से चलेंगे। तो इसी बात को लेकर तनातनी होती है और इसी बात को लेकर कहते हैं गोपिकाएं उद्धव को अपना सखी बना के, यानी कि कहती हैं अन्योक्ति अलंकार का प्रयोग करते हुए कि भाई पहले तो तुम कह रहे थे मिलवा देंगे और अब अब तुम कह रहे हो कि ये संभव नहीं है, ठीक है। चलिए बच्चा आगे बढ़ते हैं।
देखो आगे क्या कहते हैं, ऊधो जूसो सुधो गहो वह मार्ग, ज्ञान की तेरे जहाँ गुदरी है, को नहीं सीख मने यहाँ एक श्यामा, एक श्याम की प्रीति प्रतीति खरी है। ये ब्रजबाला सबे एक सी, हरिचंद जू मंडली ही बिगड़ी है। एक जो होत ज्ञान सिखाइए, कूप ही में यहाँ भांग परी है। तो बेटा यहाँ पर समझो क्या बात कही जा रही है। उद्धव जी से गोपिकाएं ये कहती हैं यहाँ पर कि ये जो रास्ता है वो सीधा रास्ता जो है ना वो तुम्हारे ज्ञान कोष्ठ की तरफ जाता है, यानी कि जो तुम्हारी ज्ञान की गुदड़ी है, जो ज्ञान की गठरी है, ये सीधा रास्ता जो है वो वहाँ जाता है कि तुम इस रास्ते पर चलो और अपनी ज्ञान की गुदड़ी को संभालो, ठीक है। फिर आगे गोपिकाएं कहते हैं एक श्याम की प्रीति प्रतीति खरी, कि भाई श्याम के प्रति जो मेरा प्रेम है, कृष्ण के प्रति जो मेरा प्रेम है वही सच्चा है, वही खरा है, उसी पर मुझे विश्वास है। फिर देखो आगे क्या कहते हैं, ब्रजबाला सब एक सी, कि भाई ये जो ब्रजबालाएं हैं, जो गोपिकाएं हैं, वो सब एक सी ही हैं। हरिचंद जो मंडली ही बिगड़ी है, कि हरिश्चंद्र जी ये कह रहे हैं कि ये जो मंडली है ये सारी की सारी मंडली ही बिगड़ी हुई है। फिर क्या कहते हैं आगे ये देखो, एक जो हो तो एक जो हो तो ज्ञान सिखाइए, कूपों में ही भांग पड़ी। कि भाई एक आध कोई हो गोपिका तो तुम उसको समझा भी सकते हो, एक आध कोई प्रेम दीवानी हो तो तुम उसको समझा भी सकते हो, पर यहाँ जो सारी की सारी गोपिकाएं हैं वो प्रेम की दीवानी हो गई हैं, ठीक है, वो सारी की सारी प्रेममग्न हो गई हैं। कहने का मतलब ये है कि जिस गांव के कुएं में ही भांग पड़ी हो उस गांव के लोगों को तुम क्या समझाओगे। एक आध पागल हो तो तुम उसको समझा भी सकते हो, लेकिन जिस कुएं में ही भांग डाल दी हो तो यानी कि सारा का सारा गांव ही जो पागल हो जाए तो उसे तुम क्या समझाओगे। तो इसी बात को गोपिकाएं कहती हैं कि भाई प्रेमानुरक्ति विशेष है और सभी के अंदर ऐसा है, तो तुम्हारा ज्ञान, ज्ञान का जो संदेश है वो शायद ही कोई सुने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर देखो आगे क्या कहा गया है, सखी आयो बसंत रुतन को कंत। अब देखो समझो इसको, सखी आयो बसंत ऋतुअन को कंत, चहु दिशि फूली रही सरसों है, बर शीतल मंद सुगंध समीर, सत्तावन हार भयो गर सो है। अब सुंदर सावरो नंद किशोर, कहे हरिचंद गयो घर सो है। परसों की बता बिताए दियो बरसों तरसो, कब पाए पिया परसों है, ठीक है। तो यहाँ पर ना ये बात कही जा रही है, सखी ये कहते हैं कि वसंत का मौसम आया है, तमाम तरीके से जो है ना प्रकृति जो है वो नवीन रूप धारण कर रही है, शीतल सुगंध मंद जो है वो पवन बह रही है, ठीक है, और हर तरीके से जो है वसंत हमें सता रहा है, क्योंकि हमारे, हमारा जो प्रियतम यानी कि जो कृष्ण है वो हमारे पास है नहीं है, ठीक है, और उसे हमें गले लगाना है। तो यहाँ पर ये बात कह रही हैं। और फिर आगे कह रही हैं कि भाई जब वो कृष्ण जा रहे थे तो ये कहकर गए थे कि भाई हम परसों आ जाएंगे, मतलब कंस को मारेंगे और आ जाएंगे, पर परसों के बरसों हो गए हैं, कृष्ण अभी तक आया नहीं है।
से हम तरस रहे हैं इस बात के लिए। और गोपिकाएं कहती हैं कि अब अब कब कृष्ण आएंगे और कब हम उनके पैर पर पड़ेंगे, यानी कि कब उनके पाँव जो हैं परसोंगे, ठीक है, यानी कभी उनसे उस तरीके से संबंध जो है एक भक्त का एक भगवान के साथ जो संबंध होता है उसका विछोह जो है वो कब मेरा खत्म होगा, ठीक है, इस बात को वो कह रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। चलो बच्चा बढ़ते हैं आगे। देखो ऊधो जूसो गहो वह मार्ग ज्ञान की, अच्छा ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, ठीक है बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर देखो क्या है, सखी आयो बसंत ऋतुवन को कंती, ये भी बेटा हम पढ़ चुके हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे देखो, इन दुखियान को चैन सपने ना मिलियो, तासो सदा व्याकुल विकल अकुलानी की, प्यारे हर प्यारे हरिचंद की बीती जानी औधि प्राण, चाहत चले पे ये तो न संग न समाएगी, देखो एक बारहु न नैन भरी तो ही जाते, जौन जौन लोक जहे तहाँ पछताएगी, बिना प्राण प्यारे भये दरस तुम्हारे हाय, मरे हु ते पे आंखें ये खुली ही रह जाएगी। तो यहाँ पर बेटा कविता के अंदर गोपिकाओं ने अपने भाव की अभिव्यक्ति की है कि कृष्ण ने किस तरीके से जो है प्रिय हैं। तो सबसे पहले गोपिकाएं ये कहती हैं कि भाई इन दुखियान को चैन सपने न मिले, मतलब मेरे ये जो दुखी हैं इन्हें सपने में भी चैन नहीं मिलेगा। अब क्या दुखी है वो अगली लाइन में पता चलेगा। तासो सदा व्याकुल विकल अकुलाएगी, कि भाई ये जो दुखी हैं, ये जो दुखियां हैं, इनको कभी चैन नहीं मिलेगा और ये सदा अकुलाते ही रहेंगे। और ये बात कही जा रही है किसके लिए, आंखों के लिए, ठीक है। फिर प्यारे हरिचंद की बीती जननी औधि प्राण की, कि भाई अब तो उम्र भी निकल रही है, धीरे धीरे हम मरने वाले भी हैं और हो भी सकता है कि मर भी जाएं, ठीक है। चाहती चले पे ये संग न समाएगी, कि भाई हमारा प्राण तो छूट जाएगा पर ये जो आंखें हैं ना ये हमारे साथ नहीं जाएंगी। फिर आगे क्या कहते हैं, देखो एक बार बारह ना नैन भरी, कि भाई एक बार भी हमने जो है ना वो तुम्हें ढंग से देखा नहीं, यानी कृष्ण को बहुत ढंग से देखा नहीं। जौने जौने लोक जहाँ तहाँ पछताएगी, कि भाई जहाँ जहाँ हम जाएंगे मरने के बाद जिस लोक में भी हम जाएंगे हम वहाँ जाकर पछताएंगे भी, यानी कि ये जो आंखें हैं, ये जो प्रेम भाव है, जहाँ जहाँ भी जाएगा वहाँ वहाँ पछताएगा, ठीक है, जिस जिस लोक में जाएगा उस उस लोक में पछताएगा। बिना प्राण प्यारे भये दरस तुम्हारे, मरे पे आंखें ये खुली ही रह जाएंगी, कि भाई अगर तुम्हें देखे बिना हम मर गए तो हम तो मर जाएंगे, हमारे प्राण तो निकल जाएंगे, पर जो हमारी आंखें हैं ये खुली की खुली रह जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात कही जा रही है गोपिकाओं के द्वारा कि भाई ये जो आंखें हैं ना वो हमेशा से व्याकुल थी और हमेशा से परेशान थी और इन्हें कभी भी चैन नहीं था, सो कभी चैन होगा भी नहीं। और क्यों नहीं होगा, क्योंकि इन्होंने तुम्हें नहीं देखा, यानी कि कृष्ण को नहीं देखा है। जब एक बार तुम्हें देख लेंगे तो थोड़ा बहुत चैन आ जाएगा, पर अभी तो तुम्हें देखा नहीं है, यानी कृष्ण को देखा नहीं तो चैन है नहीं। फिर आगे कह रहे हैं कि भाई अब तो जो अवधि है, ठीक है, प्राणांत की जो अवधि है वो भी समय पास आ गया है, और जब हमारा प्राणांत भी हो जाएगा, हम जिस लोक में भी जाएंगे तो ये जो आंखें हैं वहाँ जाएंगी तो चैन नहीं पाएंगी, क्योंकि जब तक तुम्हें नहीं देख लेंगे तो चैन नहीं मिलेगा। और सोचिए कि अगर तुम्हारा दर्शन नहीं हुआ और अगर हम मर गए, ठीक है, यानी कि हमारा प्राणांत हो गया, तो आंखें ये जो है ना वो खुली की खुली रह जाएंगी, ठीक है। तो ये बात जो है वो यहाँ पर कही जा रही है, ठीक है बच्चा। तो ये था इस बार का सेशन, यहाँ पर चीज़ों को हमने समझा जाना। चलिए बच्चा बढ़ते हैं आगे, मिलते हैं अगले सेशन में कुछ नया लेकर, कुछ खास लेकर। तब तक के लिए बने रहिए pw परिवार के साथ। धन्यवाद।